Game of bitcoin channel subscribe करिए और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट्स के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका गेम ऑफ बिटकॉइन चैनल में। और आज के इस crypto news वीडियो में एक मिस्ट्री क्रिप्टो वेल ने क्या प्रेडिक्शन करी है बिटकॉइन के प्राइस के बारे में, इसके बारे में हम जानेंगे। दोस्तों $20,000 क्रॉस कर सकता है बिटकॉइन का प्राइस, इसके पीछे तीन रीजंस हैं। ये तीन रीजंस क्या हैं इसके बारे में बात करेंगे। और फाइनली एक ऐसी वेबसाइट जो प्रॉमिस कर रही है कि वो जल्द ही satoshi nakamoto कौन है उसको रिवील कर देंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की क्रिप्टो ताज़ा खबर। दोस्तों आज की न्यूज़ स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और क्रिप्टो की दुनिया से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ दबा दीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी पहली न्यूज़ से। और यहाँ पे एक मिस्टीरियस क्रिप्टो वेल है जिसने meteoric rise predict किया है बिटकॉइन के प्राइस में। तो दोस्तों अगर मैं इस वेल के बारे में आपको बताऊं तो इनके पास 7000 BTC हैं, $35 मिलियन की आज इनकी वर्थ है। दोस्तों यहाँ पे एक वॉलेट एड्रेस दिया हुआ है, वो वॉलेट भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये है ब्लॉकचेन पे आप वॉलेट एड्रेस देख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम टोटल ट्रांजैक्शंस रिसीव की देखेंगे तो लगभग 8000 बिटकॉइन यहाँ पे रिसीव हुए हैं, पर अभी जो करंट बैलेंस है वो लगभग 6815 बिटकॉइंस का है। तो ये है वो वेल जिसके बारे में बात करी जा रही है। अब यहाँ पे दोस्तों इस वेल की कोई आइडेंटिटी रिवील नहीं है, ये वेल अनोनिमस है, बट इन्होंने बात करी है CCN के साथ जिसमें उन्होंने बताया है कि इनकी खुद की क्या प्रेडिक्शन है कि बिटकॉइन कहाँ तक जा सकता है। तो यहाँ पे आप देखें तो उन्होंने कहा है, I actively invested in Bitcoin back in those years when only small circles knew about it. Before investing, I conducted a personal analysis of Bitcoin technology. I saw a great prospect for society in him and the financial system. तो यहाँ पे बात करी जा रही है satoshi की और इन्होंने कहा है we are still in the beginning and I see huge potential in the cryptocurrency market and the blockchain technology. हालांकि दोस्तों ये बहुत ही पॉजिटिव स्टेटमेंट है, पर साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि not everybody will survive the crypto winter, यानी कि क्रिप्टो विंटर का खतरा अभी भी बरकरार है, प्राइसेस अभी भी डाउन जा सकते हैं और बियर मार्केट से अब इनके हिसाब से अभी तक हम उभरे नहीं हैं। पर अगर लॉन्ग टर्म में बिटकॉइन के प्राइस की बात करी जाए तो उन्होंने कहा है कि $50,000 bitcoin price waits on the horizon, यानी कि इसके बाद क्रिप्टो विंटर खत्म होते ही आपको $50,000 बिटकॉइन का प्राइस देखने को मिलेगा। इसका टाइम फ्रेम दोस्तों इन्होंने दिया है in the next 3 to 5 years। तो ये है इनके हिसाब से इनकी प्रेडिक्शन। अगले 3 से 5 साल के बीच में ये कह रहे हैं कि $50,000 बिटकॉइन का प्राइस पहुंच जाएगा। और सिर्फ $50,000 ही नहीं दोस्तों, इनका कहना ये है कि कुछ सालों बाद आपको लगेगा कि $50,000 भी बिटकॉइन का प्राइस बहुत कम है, यानी कि इतना ज़्यादा बिटकॉइन का प्राइस हो जाएगा कि $50,000 भी आपको उस टाइम कोई बड़ी चीज़ नहीं लगेगी। अब वेल के हिसाब से अभी भी हम बुल मार्केट पूरी तरीके से एंटर नहीं किए हैं, पर उनका कहना यह है कि I believe that we are either already seeing a bull market return, if not we will see it in the coming month. तो यानी कि बुल मार्केट अगर अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है तो आगे आने वाले कुछ महीनों में ये 100% स्टार्ट हो जाएगी। और जिस इंडिकेटर के ऊपर ये अपनी अजम्पशन बेस कर रहे हैं वो है increase in exchange and OTC trading and bitcoin consolidation above the 200 day moving average and the approximation of halving are also बुलिश। तो हाविंग के बारे में कई बार आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो हाविंग और 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर कंसोलिडेशन ये बन जाते हैं कि इंडिकेटर्स, जिसकी वजह से लग रहा है कि बुल रन आने वाला है। अब इस वेल के बारे में दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इन्होंने इन्वेस्ट कर दिए हैं 200 BTC anonymously Ruby platform में। तो दोस्तों 100% अनोनिमस ट्रांजैक्शन हुई है, यानी कि कोई भी डिटेल नहीं जानता कि वेल कौन है, बट इन्वेस्टमेंट हो गई है रूबी प्लेटफॉर्म में। अब जो रूबी प्लेटफॉर्म है एक ब्लॉकचेन बेस्ड इन्वेस्टमेंट सर्विस है, काफ़ी फेमस है दोस्तों, बाइनेंस तक इनका पार्टनर है। तो ये एक ब्लॉकचेन बेस्ड इन्वेस्टमेंट सर्विस है जो यूटिलाइज करती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और फुली ट्रांसपेरेंट स्टैटिस्टिक्स हैं, ताकि लोग जो हैं वो इंटेलिजेंट डिसीजंस ले सकें, इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ले सकें एसेट्स में इन्वेस्ट करने के। तो अभी तक ये सर्विस दोस्तों लॉन्च नहीं हुई है, अभी इसका प्री फंडिंग जो सीड फंडिंग फेज है वो चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ फोटोग्राफ्स बाइनेंस के CEO के साथ है, विटालिक के साथ है, जॉन मैकेफी के साथ है, चार्ली ली के साथ है। तो काफ़ी बड़े बड़े लोगों के साथ दोस्तों इनकी कोलैबोरेशन है, काफ़ी बड़े बड़े लोग इनके साथ इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। तो इसी प्रोजेक्ट में दोस्तों अब इन्वेस्टमेंट कर दी है इस मिस्टीरियस वेल ने भी। तो दोस्तों अब आपकी क्या राय है, क्या इनकी प्रेडिक्शन सही है, क्या इनके हिसाब से बिटकॉइन $50,000 जो इनकी प्रेडिक्शन दी है इन्होंने, क्या वो टच करेगा कि नहीं? अपनी राय दोस्तों कमेंट्स में ज़रूर दीजिए। अब दोस्तों बिटकॉइन की ही प्राइस के बारे में बात करते हुए यहाँ पे तीन ऐसे रीजंस कि बिटकॉइन का प्राइस $20,000 क्यों टच करेगा वो बताए हुए हैं। तो इन तीन रीजंस को दोस्तों एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहला रीज़न है कि moving averages mimic historical pattern from 2015। तो 2015 में जो चार्ट था, 2015 में जो मूविंग एवरेजेस का पैटर्न था वही अब एक बार फिर से रिफ्लेक्ट होना शुरू हो गया है अब के पैटर्न में। तो factor trading author Peter Brandt ने कहा है कि बिटकॉइन प्राइस को hit $19,800 in the future. He backed his prediction using a weekly moving average indicator, noting that it was now trending below the Bitcoin spot price. तो इन्होंने वीकली मूविंग एवरेज इंडिकेटर को स्टडी किया है, उसको ट्रैक किया है और उसके बाद इनका कहना यह है कि बिटकॉइन एक बार फिर से $19,800 टच कर सकता है। तो लास्ट टाइम जब ये पैटर्न देखने को मिला था वो था नवंबर 2015 में और उसके बाद अब सेम पैटर्न यहाँ पे रिपीट होता हुआ दिख रहा है। तो ये है दोस्तों उस चार्ट की स्क्रीनशॉट जहाँ पे दिखाया जा रहा है कि नवंबर 2015 में जो पैटर्न था वही सेम पैटर्न अब रिपीट हो रहा है। तो ये एक रीज़न बन जाता है बिटकॉइन का प्राइस $20,000 क्रॉस करने का। उसके बाद दोस्तों दूसरा रीज़न आता है वो यहाँ पे लिस्टेड है RSI का, relative strength index raises bullish. तो RSI को अगर हम स्टडी करें तो उनका कहना ये है कि वो बेसिकली 53.65% जंप हुआ है, its highest level since October 2015। तो इस चार्ट में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे एक रेड लाइन जहाँ पे जो ऊपर है वो है बुलिश और नीचे है बेयरिश। तो अब जो बेयरिश पैटर्न है दोस्तों वो क्रॉस कर चुका है, यानी कि इस रेड लाइन को क्रॉस कर चुका है। तो अब यहाँ पे ऑफिशियली इसके हिसाब से ये बन जाता है बुलिश पैटर्न। तो यही एक रीज़न है जिसकी वजह से इनको लग रहा है कि फिर से बिटकॉइन $20,000 क्रॉस करेगा।
और जो तीसरा रीज़न आता है दोस्तों वो है bitcoin price formed a golden cross. तो गोल्डन क्रॉस की दोस्तों काफ़ी चर्चा हुई थी, काफ़ी टाइम से काफ़ी यूट्यूबर्स गोल्डन क्रॉस के बारे में बात कर रहे थे, वही रीज़न यहाँ पे मेंशन्ड है, क्योंकि गोल्डन क्रॉस फॉर्म होते ही दोस्तों अब आपने खुद ही ऑब्जर्व कर लिया होगा कि बिटकॉइन का प्राइस जो है वो बढ़ना शुरू हो गया है। अब जो लास्ट टाइम गोल्डन फॉर्मेशन हुई थी, गोल्डन क्रॉस की फॉर्मेशन हुई थी, वो थी अक्टूबर 2015 में, जब बिटकॉइन का प्राइस $300 के आसपास था। और पिछले गोल्डन क्रॉस फॉर्मेशन के बाद दोस्तों $300 से बिटकॉइन का प्राइस चला गया था $20,000। अब फिर से अप्रैल 2019 में बिटकॉइन ने गोल्डन क्रॉस बना दिया है। तो ये हैं दोस्तों वो तीन रीजंस जिसकी वजह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि बिटकॉइन एक बार फिर से $20,000 क्रॉस करेगा। अब आपको क्या लगता है, क्या आप इन तीन रीजन से सहमत हैं कि नहीं? अपनी राय ज़रूर कमेंट्स में दीजिए। अब दोस्तों चलते हैं अपनी फाइनल और सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज़ पे। यहाँ पे एक वेबसाइट लाइव हुई है जो प्रॉमिस कर रही है कि वो कुछ ही दिनों में रिवील कर देंगे कि satoshi nakamoto कौन है। तो दोस्तों वेबसाइट पे एक टाइमर चल रहा है, एक काउंटडाउन चल रही है, ये आप देख सकते हैं website where in the world is Satoshi. 9 दिन 6 घंटे 10 मिनट 10 सेकंड बचे हैं। इसके बाद ये बता देंगे कि satoshi nakamoto कौन है। तो दोस्तों वेबसाइट पर सिर्फ एक ही पेज है, इसके अलावा यहाँ पे कुछ नहीं है। कुछ यहाँ पे सोशल मीडिया के लिंक्स दिए हुए हैं और तेज़ी से यहाँ पे जो इनकी Twitter फॉलोइंग है दोस्तों वो बढ़ रही है, क्योंकि लोगों में काफ़ी ज़्यादा इसको लेके चहल पहल मच चुकी है। अब दोस्तों ये वेबसाइट जेन्युइन है, फेक है कि ये मार्केटिंग स्टंट है, ये तो कहना दोस्तों मुश्किल है, पर 9 दिन बाद हमें पता लग ही जाएगा कि एक्चुअली में इस वेबसाइट का मोटिव क्या है। तो वेबसाइट को अगर दोस्तों आपको खुद ट्रैक करना है तो आप जा सकते हैं, यहाँ पे लिंक दिया हुआ है gotsatoshi.com। ये है वेबसाइट, किसने रजिस्टर करी है इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट लोग इसको लेके काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं। तो दोस्तों आपने नोटिस किया होगा कि रिसेंटली satoshi की आइडेंटिटी को लेके काफ़ी कुछ सवाल जवाब चल रहे हैं। सबसे पहले क्रेग राइट ने क्लेम किया कि वो satoshi हैं, उसके बाद जॉन मैकेफी ने बोला कि वो satoshi की आइडेंटिटी रिवील कर देंगे और साथ ही साथ उन्होंने हिंट भी दिया जिसको मैंने कवर किया था अपनी न्यूज़ वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, जहाँ पे उन्होंने कहा है कि satoshi जो है वो बेसिकली एक टीम है इंडिया से। अब इसमें क्या सच्चाई है, कितनी सच्चाई है, ये तो दोस्तों पता नहीं। अब ये वेबसाइट भी आ गई है, अब ये क्या रिवील करती है ये तो हमें कुछ दिनों में पता लग ही जाएगा। मेरे हिसाब से दोस्तों मुझे एक मार्केटिंग स्टंट लग रहा है। अगर ये मार्केटिंग स्टंट नहीं है और अगर प्रूफ के साथ ये कुछ एस्टैब्लिश कर पाते हैं तो एक और दोस्तों कंट्रोवर्सी यहाँ पे खड़ी हो जाएगी। जो कुछ भी है आगे आने वाले दिन काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है इसके बारे में दोस्तों, नीचे कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। तो जितने भी दोस्तों न्यूज़ आर्टिकल्स मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं और खासकर ये वेबसाइट जो बताने वाली है कि satoshi कौन है, इन सब के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.